उत्तराखंड के छात्रों के लिए अच्छी खबर है। राज्य की धामी सरकार इसी सत्र से छात्रों की छात्रवृत्ति योजना की शुरुआत करने जा रही है। बारहवीं पास जो युवा 80 प्रतिशत से अधिक अंकों वाले हैं, उन्हें उच्च शिक्षा के लिए सरकारी डिग्री कॉलेज या सरकारी विश्वविद्यालय में दाखिले पर ग्रेजुएशन प्रथम वर्ष से ही छात्रवृत्ति दी जाएगी। इसके लिए उन्हें समर्थ पोर्टल के माध्यम से पंजीकरण कराना होगा। मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा मेधावी छात्रवृत्ति प्रोत्साहन योजना का लाभ राज्य के सभी सरकारी डिग्री कॉलेज, राज्य विश्वविद्यालय के परिसरों में पढ़ने वाले रेगुलर छात्रों को मिलेगा। योजना की शुरुआत सत्र 2023-24 से की जाएगी। स्नातक प्रथम वर्ष में प्राप्त होने वाली छात्रवृत्ति के लिए बारहवीं में न्यूनतम 80 प्रतिशत अंक और अग्रेतर वर्षों के लिए कम से कम 60 प्रतिशत अंक व पिछहत्तर प्रतिशत उपस्थिति अनिवार्य होगी। योजना के तहत स्नातक स्तर पर सभी वर्षों में प्रत्येक संकाय में न्यूनतम 60 प्रतिशत अंकों के साथ प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान प्राप्त करने वालों को छात्रवृत्ति दी जाएगी। दो वर्षीय पीजी होने की दशा में पीजी अंतिम वर्ष में प्रथम वर्ष में प्राप्त अंकों के आधार पर प्रत्येक सरकारी डिग्री कॉलेज, विश्वविद्यालय परिसर में विभिन्न संकायों में विषयवार पीजी स्तर पर अध्ययनरत छात्र छात्राओं को न्यूनतम 60 प्रतिशत अंकों के साथ प्रथम स्थान, द्वितीय स्थान तथा तृतीय स्थान प्राप्त करने पर प्रति माह की दर से छात्रवृत्ति दी जाएगी। ग्रेजुएशन अंतिम वर्ष और पीजी अंतिम वर्ष की परीक्षाओं के बाद प्राप्त अंकों के आधार पर ऐसे छात्र छात्राओं का चयन किया जाएगा जिन्होंने अपने कॉलेज, विश्वविद्यालय में संबंधित संकाय में स्नातक स्तर पर कुल परिणाम के आधार पर न्यूनतम 60 प्रतिशत अंकों के साथ प्रथम, द्वितीय या तृतीय स्थान हासिल किया हो। योजना के लिए हर साल 17 करोड़ रुपए खर्च होंगे। छात्रवृत्ति के लिए छात्रों को समर्थ पोर्टल पर अपना पंजीकरण करते हुए आवेदन करना अनिवार्य होगा। छात्रवृत्ति की राशि को दो किश्तों में छात्र छात्राओं के बैंक खातों में भेजा जाएगा।